Hello dear students, class ten की English book First Flight की फोर्थ चैप्टर उसकी एनसीईआरटी सॉल्यूशन यानी question answer discussion इस video में करेंगे। ये है चैप्टर, चैप्टर का नाम है from the Diary of Anne Frank और इसमें टोटल तीन पार्ट्स है। पार्ट्स के नीचे ये फर्स्ट पार्ट के नीचे थ्री क्वेश्चन है, ठीक इसी तरह पार्ट टू के नीचे ये टू क्वेश्चंस और पार्ट थ्री के नीचे ये फोर क्वेश्चंस, टोटल हो गया नाइन क्वेश्चंस। साथ साथ चैप्टर के नीचे ये जो दिया है थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट, इसमें टोटल सेवन क्वेश्चन है और साथ साथ इसके बाद कुछ टेक्सचुअल ग्रामर यानी वोकाबुलरी है उसको भी करेंगे। तो चलो देर न करते हुए question answer को समझते हैं। पार्ट वन की थ्री क्वेश्चन में से क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है, What makes writing in a diary a strange experience for Anne Frank. मतलब डायरी में लिखना क्यों कर एक स्ट्रेंज यानी एक नई एक्सपीरियंस है एनी फ्रैंक के लिए, क्या सब कॉजेस रिस्पॉन्सिबल है एक स्ट्रेंज एक्सपीरियंस के लिए। तो जवाब ये रहा, देखो फर्स्ट कॉज ये है कि she had never written anything like this before. पहली बात यह है कि इससे पहले वो कभी डायरी नहीं लिखी थी। और सेकंड कॉज ये है she thought that nobody was going to read और would be interested in her diary. वो सोचती है कि आगे चलकर कोई नहीं पढ़ेगा उसकी किताब को और कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेगा उसके डायरी में। क्वेश्चन नंबर टू पूछ रहा है, Why does Annie want to keep a diary. Annie क्यों चाहती है अपने पास एक डायरी रखेगी। जवाब बहुत ही सिंपल है, because she does not have a friend with, क्योंकि उसके पास कोई ट्रू फ्रेंड नहीं है। Question number three, why did Annie think she could confide more in her diary than in other people. क्यों एनी सोचती है को ज़्यादा भरोसा कर सकती है कि डायरी में किसी इंसान के मुकाबले में, वो इंसान में क्यों भरोसा नहीं करती है, डायरी में क्यों भरोसा करती है, क्या है इसका जवाब। आंसर देखते हैं। She could confide in a close friend but she did not have one. अगर उसके पास कोई क्लोज फ्रेंड होते तो वो उसमें भरोसा कर सकती थी, यकीन कर सकती थी, लेकिन उसके पास ऐसी कोई रियल फ्रेंड नहीं है। The friends she had were there to have more fun and good times. जो फ्रेंड, जो दोस्त उसके पास हैं वो सब फन यानी हंसी मजाक के लिए है, टाइम पास करने के लिए है, rather than the ones in whom she could confide. ऐसी कोई दोस्त उसके पास नहीं है जिसमें वो भरोसा कर सकती है। पार्ट वन हो गया। पार्ट टू की पहली क्वेश्चन यानी हमारे serial number four, why does Annie provide a brief sketch of her life. यानी डायरी में अपनी एक्सपीरियंस लिखने से पहले वो अपनी लाइफ के बारे में एक ब्रीफ स्केच क्यों देना चाहती है, मतलब एक शॉर्टकट आइडिया क्यों देना चाहती है। जवाब ये रहा, देखो She thought that nobody would understand a single word without her giving the brief sketch of her life. वो सोची कि कोई भी कुछ नहीं समझेंगे एक भी वर्ड उसकी डायरी से अगर वो नहीं देगी एक ब्रीफ स्केच अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपनी लाइफ के बारे में। अगर वो एक छोटी सी इंट्रोडक्शन नहीं देंगी तो कोई उसकी डिटेल को समझ नहीं पाएंगे, इसीलिए वो एक ब्रीफ स्केच देना चाहती थी बिगनिंग में। Next question, what tells you that Annie loved her grandmother? किस बात से आपको पता चलता है कि आनी बहुत प्यार करती थी अपनी दादी माँ को? जवाब ये रहा, she often thought of her grandmother and still loved her. एक सेंटेंस उस टेक्स्ट में यानी चैप्टर में है जहाँ लिखा है कि वो ज़्यादा टाइम यानी अक्सर टाइम सोचती रहती थी अपनी दादी माँ को और आज भी वो उतना ही प्यार करती है। पार्ट टू की question answer complete हुआ। अब लास्ट पार्ट के question answer हमारे सीरियल के हिसाब से question number six, why was Mister Keesing annoyed with Annie? वो जो मिस्टर किसिंग है यानी टीचर, मैथ टीचर, वो क्यों अनॉयड थे आनी के ऊपर, यानी क्यों रिजिड थे, यानी क्यों चिढ़ जाते थे आनी के ऊपर? What did he ask her to do? और उन्होंने यानी टीचर ने क्या ऑर्डर दिया आनी को करने के लिए? जवाब यार देखो आंसर है Mister Keesing was annoyed with her. Mister Keesing बड़े ही अनॉयड थे आनी के ऊपर because Annie talked very much in class, क्योंकि आनी ज़्यादा बात करती थी क्लास में, यानी डिस्टर्बेंस होता था टीचिंग में। After several warnings he assigned her extra homework. बहुत सारे वार्निंग तो दिए उसको सुधर जाने के लिए, जब वो नहीं सुधरी फिर उसके ऊपर वो एक्स्ट्रा होमवर्क डाल दिए। Next question, how did Annie justify her being a chatterbox in her essay? जो चैटर बॉक्स एसे टीचर ने दिए थे आनी को लिख कर लाने के लिए, उस एसे में वो अपनी बात को कैसे जस्टिफाई की, यानी बात करना भी ज़रूरी है, वो किस प्रकार से प्रूव की। जवाब यह रहा देखो, शी गेव टू आर्गुमेंट्स, वो दो आर्गुमेंट दी है अपनी एसे में to justify that she was a chatterbox. अपने को बताने के लिए वो असल में एक चैटर बॉक्स है यानी बकबकी है। एक पॉइंट ये रहा, one that chatting was a student's trait. एक पॉइंट वो दी है कि स्टूडेंट लोग बात ही करेंगे, ये उनकी फितरत है यानी ट्रेट है। And the other reason that nothing could be done about the inherited traits, और कुछ भी नहीं किया जा सकता अगर वो इनहेरिटेड है, यानी माँ बाप से ये फितरत अगर आई है तो वो उसमें सुधार नहीं ला पाएगी। उसकी माँ ज़्यादा बकती थी इसलिए वो खुद बकती है, इस फितरत को खुद नहीं बदल पाएगी। Next question number eight, do you think Mister Keesing was a strict teacher? यानी ये सवाल हमको है कि क्या हम सोचते हैं कि मिस्टर किसिंग एक स्ट्रिक्ट टीचर थे? जवाब यह रहा देखो, Yes, he was a strict teacher. हाँ हाँ वो एक स्ट्रिक्ट टीचर थे because he wanted to set right Annie for talking too much in a class, क्योंकि वो चाहते थे आनी को ठिकाने लगाने के लिए, क्योंकि वो ज़्यादा बात करती थी क्लास में, यानी पनिशमेंट देना चाहते थे। इससे मालूम पड़ता है कि वो टीचर स्ट्रिक्ट थे। Last question number 9, what made Mister Keesing allow Annie to talk in class? वो किस बात के बाद मिस्टर किसिंग ने अलाउ किए आनी को कि वो बात कर सकती है क्लास में? जवाब ये रहा देखो, when Annie had written her assignment a long beautiful verse, जब तीसरा असाइनमेंट यानी होमवर्क दिया गया था आनी को और वो आनी वो लिख के ले आई एक लॉन्ग ब्यूटीफुल वर्स में, एक लंबी पोएम की फॉर्म में। मिस्टर किसिंग लाइक्ड इट, और ये पोएम मिस्टर किसिंग को पसंद आया। He read the poem to the class, class के सामने उन्होंने पढ़कर सुनाया। Added his comments to it, और अपनी बात भी इस पर रखे हो। Then he allowed her to talk, उसके बाद उन्होंने अलाउड किया आनी को कि तू क्लास में बात कर सकती है। तो अब तक हमने 3 पार्ट्स की question answer डिस्कशन कर लिए, समझ लिए। अब चैप्टर के नीचे जो दिया है थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट, इसमें 7 क्वेश्चन है, इसकी डिस्कशन करेंगे। साथ साथ उसके बाद जो टेक्सचुअल ग्रामर है उसका डिस्कशन शुरू करेंगे। ये रहा क्वेश्चन नंबर 1, पूछा है वाज आनी राइट, क्या आनी सही थी? व्हेन she said, जब उन्होंने बोली that the world would not be interested in the musings of a 13 year old girl, कि दुनिया इंटरेस्ट नहीं लेगी कि एक 13 साल लड़की को क्या अच्छा लगता था नहीं लगता था। जवाब ये रहा no, Annie was not right when she said that the world would not be interested in the musings of a 13 year old girl, कि नहीं नहीं आनी सही नहीं थी जब वो बोली थी कि दुनिया इंटरेस्ट नहीं लेगी, नहीं लेगी एक 13 ईयर गर्ल को क्या अच्छा लगता था या नहीं लगता था। ये सही नहीं है क्योंकि वो मर जाने के बाद आज हम उसकी डायरी को पढ़ रहे हैं इतने सालों के बाद। Question number 2, there are some examples of diary और journal entries in the before you read section. मतलब इस चैप्टर की बिगनिंग में जो बिफोर यू रीड सेक्शन दिया है उसमें कुछ डायरी और जर्नल की बात हुआ है, तो दिखा देता हूँ अभी। ये देखो, ये रहा, देखो ये चैप्टर के नीचे ये जो बिफोर यू रीड सेक्शन दिया है इस पैराग्राफ में कुछ डायरी और जर्नल के बारे में बात किया गया है, उसी के ऊपर ये सवाल है। फिर वो पूछ रहा है, फिर पूछ रहा है compare these with what Annie writes in her diary. और ये जो बिगनिंग में जो डायरी की डिस्कशन हुआ है उस, उस डायरी को आनी की डायरी के साथ कंपेयर करो। What language was the diary originally written in, और आनी जो डायरी लिखी है उसका ओरिजिनल लैंग्वेज क्या है, कौन सी भाषा में उसको लिखा गया है। In what way was Annie's diary different, और कौन सी तरीके से आनी की डायरी वो सब डायरी से अलग है। इतने सारे क्वेश्चंस का जवाब बहुत ही सिंपल है। ये देखो, Annie started with a diary format. सब डायरी की तरह आनी भी डायरी शुरू की है, कोई फ़र्क नहीं है। But it became a memoir later on, लेकिन बाद में चलकर आनी की डायरी फेमस बन गई। आज भी उस डायरी की बात हो रही है, लेकिन दूसरे लोगों की डायरी की बात नहीं हो रही है। यही है डिफरेंस। और वो लैंग्वेज था डच लैंग्वेज, जो इसमें लिखा नहीं है, लेकिन तुम अपने आंसर में ऐड कर लोगे। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number three, why does Annie need to give a brief sketch about her family? Annie को क्यों ज़रूरत पड़ा कि अपने फैमिली के बारे में एक इंट्रोडक्शन वो अपने डायरी में दे? Does she treat Kitty as an insider or outsider? वो अपनी किट्टी को, यानी जो डायरी के नाम है उस किट्टी को अपनी एक इनसाइडर समझती है या कोई आउटसाइडर यानी बाहरी चीज़ समझती है? आंसर देखो, she feel she is very lonely and this feeling is with her despite the fact that she has a family. वो अपने आप को बहुत ही अकेले महसूस कर रही है, इसीलिए कि उसके पास एक फैमिली है, उसके बावजूद यानी डेस्पाइट वो अपने आप को अकेले महसूस कर रही है। That is why she wants to give a brief sketch of her life. इसीलिए वो चाहती है कि अपने फैमिली के बारे में बताएं कि वो अकेली नहीं है, उसकी फैमिली है फिर भी वो अकेली है। She treats Kitty as an insider, और किटी यानी वो डायरी को एक इनसाइडर समझती है, यानी अपने घर की मेंबर समझती है, बाहर की नहीं समझती है। Question number four, how does Annie feel about her father, her grandmother, Mrs Couperus and Mister Keesing? Annie की फीलिंग क्या है अपनी बाप के बारे में, दादी माँ के बारे में, वो जो मिसेस कुपरस जो एक टीचर थे हेड मिसेस, उसके बारे में, एंड मिसेस मिस्टर किसिंग जो मैथ टीचर है उनके बारे में। What does this tell you about her, और इससे तुमको क्या मालूम पड़ता है, ये तुमको क्या बता रहा है? आंसर देखो, Anne Frank loved her father too much. ये बात सही है कि आनी अपनी बाप को बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। She described him as the most adorable father she had ever seen. वो अपनी किताब में बताई है कि सबसे प्यारा बाप उसकी बाप है। She had ever seen, ऐसी बाप वो अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी है। She was deeply attach to her grandmother, और अपनी दादी माँ के साथ वो बहुत ही अटैच थी, यानी उसकी लगाव थी ज़्यादा। She felt extremely lonely after her death. जब दादी माँ की डेथ हो गई, मर गई हो, तो फिर वो अपने आप को बहुत ही अकेली महसूस की। And she even lit a candle for her on her next birthday. जब नेक्स्ट बर्थडे उसकी आई, उस बर्थडे में दादी माँ के लिए वो एक कैंडल जलाई थी। Annie got attach to her headmistress, और जो हेडमिसेस थे कुपरनिकस, कुपरस, उनके साथ भी उसकी ज़्यादा लगाव था। And became emotional when bidding farewell. जब उसकी हेडमिसेस की ट्रांसफ़र हो गया, यानी उस स्कूल से वो चले गए, तो बड़, बड़े इमोशनल हो गई कौन, आनी, यानी बहुत रोई।
और ये रहे मिस्टर किसिंग यानी math teacher. Her math teacher was very strict and she got pretty well with him, लेकिन उनके साथ उनका बड़ा ही लगाव आ गया था, गुड रिलेशनशिप एस्टेब्लिश हो गया था बाद में चलकर। Next question, question number 5, सवाल ये रहा, what does Annie write in her first essay. जो फर्स्ट एसे दिया गया था जिसका नाम था चैटर बॉक्स, उस एसे में वो क्या लिखी थी? आंसर ये रहा, she wants to write convincing arguments on the essay a chatterbox. Chatterbox essay में कन्विंसिंग आर्गुमेंट्स यानी ठोस आर्गुमेंट यानी ठोस तर्क दी है वो। She writes that it is a student's trait. वो लिखती है कि बात करना, बकबक करना ये एक स्टूडेंट की फितरत होता है। And that she will try to keep it under control. और ये भी बताई है अपने ऐसे में कि वो कोशिश करेगी उस फितरत को अपने कंट्रोल में रखेगी। But she says she would not be able to cure it as the trait has been inherited from her mother. और ये भी बताती है कि वो एबल नहीं होगी, सक्षम नहीं होगी बिल्कुल उससे बाज आ जाए, क्योंकि ये फितरत उसकी इनहेरिटेड है, उसकी माँ से ये फितरत उसके पास आई है। Question number 6, Annie says teachers are most unpredictable. Annie बताती है कि टीचर लोग अप्रत्याशित होते हैं, उनके बारे में प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, भविष्यवाणी नहीं किया जा सकता। वाज मिस्टर किसिंग अनप्रेडिक्टेबल? तो सवाल यह रहा हमारे लिए कि मिस्टर किसिंग जो मैथ टीचर थे कि ये भी अनप्रेडिक्टेबल थे? अगर येस है तो हाउ, अगर नो है तो हाउ। जवाब ये रहा, देखो आंसर है yes, what she says is right. Annie जो बोलती है कि टीचर लोग अनप्रेडिक्टेबल होते हैं, ये सही है। She could not predict the reactions of Mister Keesing on her assignments. वो तो कभी सोची नहीं थी कि मिस्टर किसिंग ऐसे ही रिएक्शन करेंगे उसके ऐसे के ऊपर, यानी वो बदल जाएँगे, उसको अलाउ कर देंगे क्लास में बात करने को लेकर, इसीलिए अनप्रेडिक्टेबल होते हैं टीचर लोग, ये बात सही है। Question number 7, what does this statement tell you about Anne Frank as a person. ये जो स्टेटमेंट नीचे दिया गया है उस स्टेटमेंट को लेकर आनी के ऊपर तुम अपना स्टेटमेंट दो। तो पहला स्टेटमेंट ये रहा, we don't seem to be able to get any closure, that is the problem. एक जगह आनी बताती है कि हमको लगता है कि हम ज़्यादा क्लोज नहीं बन सकते हैं, यही प्रॉब्लम है, यानी दोस्त लोगों के साथ। Maybe it is my fault that we don't confide in each other. हाँ, ये भी हो सकता है कि ये मेरा कसूर है कि मैं किसी दूसरे में ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकती हूँ। तो इससे हमको आनी के बारे में क्या पता चलता है, हम अपनी स्टेटमेंट यहाँ देंगे इस पॉइंट के ऊपर। तो हमारा स्टेटमेंट ये रहेगा कि आनी फ्रेंडली है और वार्म भी है।
पॉइंट टू टू में लिखा है I don't want to jot down the facts in this diary the way most people would do. Diary के बिगनिंग में आनी बोलती है कि मैं इसे जॉट डाउन मतलब डायरेक्टली लिखना नहीं शुरू कर दूंगी सारे फैक्ट को जैसे ज़्यादातर लोग करते हैं। But I want the diary to be my friend, मैं इतना चाहती हूँ कि डायरी मेरा फ्रेंड बना रहे। तो इसके ऊपर आपका स्टेटमेंट क्या है? इसके ऊपर हमारा स्टेटमेंट ये हो सकता है कि आनी डिफरेंट बनना चाहती है और थोड़ा ओरिजिनल भी बनना चाहती है। Okay, different and original, she wants to be different and original. Point three, Margot went to Holland in December and I followed in February. एक जगह चैप्टर में मार ये आनी बोलती है कि उसकी बड़ी बहन मार्गट हॉलैंड गई दिसंबर में और मैं उसके पीछे गया फरवरी में। When I was flung down on the table as a birthday present for Margot, और मुझे लेकर सीधा टेबल के ऊपर क्या कर दिए, रख दिए, लत करके यानी पटक कर। और मुझे कैसे पेश किया गया कि मैं मार्गट के लिए एक बर्थडे गिफ्ट हूँ, यानी मार्गट के बर्थडे के दिन मुझे वहाँ प्रेजेंट किया गया। इसके ऊपर हमारा स्टेटमेंट क्या हो सकता है? इससे हम ये बोल सकते हैं कि आनी एक विटी पर्सन है। कैसा पर्सन? विटी पर्सन, क्योंकि इसकी बिगनिंग में हमको सवाल था कि आनी कैसी पर्सन है बताओ, तो हम यहाँ आनी को एक विटी यानी बुद्धिमान व्यक्ति बोल सकते हैं। Point four, if you ask me there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back. Chapter के एक जगह लिखा है रिजल्ट को लेकर आनी लिखती है कि अगर तुम मुझे पूछोगे कि हमारे क्लास में से एक क्वार्टर ऐसे डमीज हैं, मतलब बनावटी कैरेक्टर हैं हमारे क्लास में भरे पड़े हैं जो फेल होंगे, क्वार्टर समझते हो 25% of the total 100%, but teachers are the most unpredictable creatures on the earth. लेकिन टीचर लोगों के बारे में बताया नहीं जा सकता, हो सकता है वो सबको पास कर दें या इससे भी ज़्यादा फेल कर दें। इसके ऊपर हम आनी को किस प्रकार के आदमी, किस प्रकार की पर्सन के हिसाब से देखते हैं। तो यहाँ हम आनी को ह्यूमरस बोल सकते हैं, को बड़ा ही मजाकी है और जानती है कैसे बात करना। और ये रहा last point, anyone could ramble on and leave big spaces between the words, but the trick was to come up with convincing arguments to prove the necessity of talking. एक जगह मतलब वो जो ऐसे दिया गया था चैटर बॉक्स, उसको लेके एक जगह बताई है आनी कि कोई भी इधर उधर की बिना सर सिर पैर की बात कर सकता है और बीच बीच में गैप भी छोड़ सकता है, लेकिन असल बात यह है कि ये ट्रिक हमको मालूम होना चाहिए कि हम कन्विंसिंग आर्गुमेंट कैसे दे सकते हैं, यानी ठोस तर्क कैसे दे सकते हैं और ये प्रूव, प्रूव कर सकते हैं कि टॉकिंग की भी नेसेसिटी है।
तो इससे हमको आनी किस टाइप की पर्सन लगती है, तो यहाँ हम आनी को इंटेलिजेंट बोल सकते हैं। जो इंटेलिजेंट होगा वो कन्विंसिंग आर्गुमेंट अपने ऐसे में दे पाएगा। तो ये हो गया जवाब। तो पांचों पॉइंट की एट ए टाइम आंसर ये हो सकता है, अगर किसी को नोट करना है तो नोट कर लो। ओके, तो अब शुरू करेंगे इस चैप्टर में जो है टेक्सचुअल ग्रामर। तो vocabulary section question number one में पूछ रहा है match the compound words under A with their meanings under B. मतलब ये जो कॉलम दिया है ए बी, ए के नीचे कंपाउंड वर्ड कुछ है और इसका मीनिंग कॉलम बी के नीचे है, इसका मैचिंग करो। Use each in a sentence और उसको लेके एक, एक सेंटेंस बनाओ। तो पहले मैचिंग करते हैं। पहला है हार्ट ब्रेकिंग। हार्ट ब्रेकिंग का मीनिंग क्या होगा? ये होगा डी वाला होगा, ये देखो प्रोड्यूसिंग ग्रेट सैडनेस। फिर आते हैं टू, टू में दिया है होम सिक, और होम सिक का मीनिंग क्या होगा? कॉलम बी में से ये लास्ट में से ऊपर वाला जो है वही होगा G, missing home and family very much. फिर आते हैं थ्री, थ्री में दिया है ब्लॉक हेड। ब्लॉक हेड का मतलब क्या है? ब्लॉक हेड का मतलब यानी मीनिंग ये हो सकता है, ये एफ हो सकता है, देख लो लिखा है an informal word which means a very stupid person. एक स्टूपिड पर्सन को हम ब्लॉक हेड बोल सकते हैं। फिर आते हैं पॉइंट फोर, लिखा है लॉ अबाइडिंग। लॉ अबाइडिंग का मतलब क्या है? कॉलम बी से उसका मीनिंग लिखो। और फोर का आंसर ये होगा, फर्स्ट वन होगा, ए होगा, obeying and respecting the law, यानी लॉ को मानना, रेस्पेक्ट देना, ओबे करना, उसको हम कहेंगे लॉ अबाइडिंग। पॉइंट फाइव पर चलते हैं, यहाँ लिखा है ओवरडू। ओवरडू का मतलब क्या है? इसका आंसर लास्ट में आएगा शायद, हाँ ये लास्ट वाला होगा, देख लो। Do something to an excessive degree, यानी कुछ काम एक्सेस करना, बहुत ज़्यादा कर लेना, तो उसको कहते हैं ओवरडू। और फिर पॉइंट सिक्स में दिया है डे ड्रीम। डे ड्रीम का मतलब क्या है? इसका होगा बी होगा, think about pleasant things and forgetting about the present, यानी अभी प्रेजेंट को भूलकर प्लेजेंट थिंग के बारे में सोचेंगे तो उसको कहेंगे डे ड्रीम। और ये रहा देखो पॉइंट सेवन में दिया है ब्रेकडाउन। ब्रेकडाउन का मतलब क्या है? ब्रेकडाउन का मतलब ये होगा, ये पॉइंट ई होगा शायद, an occasion when vehicles machine stop working, एक टाइम जब कोई गाड़ी या मशीन काम करना बंद कर दे तो उसको कहते हैं ब्रेकडाउन। और लास्ट पॉइंट आउटपुट। आउटपुट का मतलब क्या है? जो आखिर बच गया सी, वही होगा आंसर। देखो something produced by a person और मशीन और ऑर्गेनाइजेशन, कोई संस्था या मशीन या व्यक्ति के द्वारा कुछ चीज़ प्रोड्यूस किया गया है या बनाया गया है तो उसको कहते हैं आउटपुट। ओके, अगर एट ए टाइम सबकी आंसर चाहिए तो ये रहा लिस्ट, लिस्ट नोट डाउन कर लो। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू, क्या पूछ रहा है पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टू में पूछ रहा है now find the sentences in the lesson that have the phrasal verbs given below, match them with their meanings. मतलब यहाँ जो दो कॉलम दिया है, एक कॉलम यानी लेफ्ट साइड कॉलम में दिया है फ्रेजल वर्ब और उसका मीनिंग राइट हैंड साइड में दिया है, इसका मैचिंग करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। पहला फ्रेजल वर्ब है प्लॉन्ग इन। प्लॉन्ग इन का मतलब क्या है? प्लॉन्ग इन का मतलब ये आंसर होगा जी वाला होगा, go straight to the topic. अगर हम सीधा सीधा टॉपिक के ऊपर चले जाएंगे तो उसको कहेंगे प्लॉन्ग इन। और पॉइंट टू में था phrasal verb kept back. Kept back का मतलब वही होगा जो उसके बगल में है, स्टे इंडोर, मतलब घर के अंदर रहना। और पॉइंट थ्री फ्रेजल वर्ब में है मूव अप। मूव अप का मीनिंग क्या है? मूव अप का मीनिंग ये होगा, एच वाला होगा, go to the next grade, यानी नेक्स्ट क्लास में जाना, उसको कहते हैं मूव अप। अब आते हैं रामबल ऑन। रामबल ऑन का मतलब क्या है इस फ्रेजल वर्ब का मीनिंग? रामबल ऑन का मतलब होगा पॉइंट वन ए होगा, स्पीकर राइट विदाउट फोकस, बिना फोकस के कुछ इधर उधर का लिखना, उसको कहेंगे रामबल ऑन। और नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब है get along with. Get along with phrasal verb का मीनिंग क्या होगा? देखो ये डी वाला होगा, have a good relationship with, किसी के साथ अगर अच्छी ताल्लुक है तो उसको कहेंगे गेट अलॉन्ग विथ। और पॉइंट सिक्स में जो फ्रेजल वर्ब दिया है उसका दिया है काम डाउन। काम डाउन का मतलब होगा ये सी होगा शायद, मेक और रिमेन क्वाइट, चुप रहना, चुप रहना को कहते हैं काम डाउन। पॉइंट सेवन में फ्रेजल वर्ब है स्टे इन। स्टे इन का मतलब क्या हो सकता है? स्टे इन का भी मतलब वही होगा जो हम देखे थे बी में, स्टे इंडोर होगा। तो यहाँ कोई इधर उधर हो गया तो उसको क्या कहेंगे? तो ये जो पॉइंट टू केप्ट बैक में हम दिए थे स्टे इंडोर, उसको काट देंगे, उसका सही जवाब होगा एच वाला होगा, go to the next grade. Okay, फिर आते हैं पॉइंट एट पर, इसमें फ्रेजल वर्ब है make up for. Make up for का मीनिंग क्या होगा? ये एफ होगा, कॉम्पेंसेट यानी नुकसान भरना, उसको कहते हैं मेकअप फॉर। और लास्ट वन में है phrasal verb hand in. Hand in का मतलब होगा point E, give an assignment, यानी कोई होमवर्क देना to a person in authority. अगर अथॉरिटी बनकर, यहाँ अथॉरिटी टीचर है, कहीं अथॉरिटी बनकर किसी को हम अगर होमवर्क यानी असाइनमेंट देंगे तो उसको कहेंगे हैंड इन। ओके, अब देखते हैं question number 3। Here are a few sentences from the text which have idiomatic expression. यानी लेसन में से कुछ सेंटेंस दिया गया है, हर सेंटेंस में कुछ आइडियोमेटिक एक्सप्रेशन है। Can you say what each mean, उस आइडियोमेटिक एक्सप्रेशन का मीनिंग क्या है बताओ। तो पहला सेंटेंस पढ़ते हैं, इसमें लिखा है our entire class is quaking in its boots. Quaking in its boots का मतलब क्या है? क्वाकिंग इन बूट्स का मतलब है shaking with fear and nervous. Okay, sentence 2 देखो, लिखा है until then we keep telling each other not to lose heart. यहाँ नॉट टू लूज हार्ट का मतलब क्या है? आइडियोमेटिक एक्सप्रेशन है नॉट टू लूज हार्ट। इसका मतलब होगा not to think about negative side but hope for the best. Question number 3, Mister Keesing annoyed with me for ages because I talked so much. यहाँ फॉर एजेस का मतलब क्या है? ये है आइडम फॉर एजेस, इसका मतलब होगा for a, for quite a long time. Next देखते हैं 4 में, Mister Keesing was trying to play a joke on me with this ridiculous subject but I would make sure the joke was on him. तो जोक वाज ऑन हिम का मतलब क्या है? इसका मतलब होगा joke would be on him only, यानी वो जोक उनके ऊपर मारा जाना, इसको कहेंगे। तो एट ए टाइम अगर जवाब चाहिए तो देख लो, ये रहा जवाब, जिसको नोट डाउन करना है नोट कर लो। क्वेश्चन नंबर थ्री बी में पूछ रहा है here are a few more idiomatic expressions that occur in the text, try to use them in sentences of your own. मतलब चैप्टर में से यानी टेक्स्ट में से कुछ आइटम यहाँ लाया गया है, तुम उसको यूज़ करो अपनी सेंटेंस में। और आइटम ये रहा देखो, कॉट माई आई, इसको लगा के एक सेंटेंस बनाओ। ही हार्ड हार्ड एनफ और laugh our self silly, can't bring myself to break somebody's heart, ये सबको यूज़ करके एक एक सेंटेंस बनाओ। और ये सेंटेंस बनाना काम तुम्हारा है, किसी दूसरे से, टीचर से या किसी दूसरे से सेंटेंस लिखना सही बात नहीं है। अपनी तरफ से सेंटेंस बनाओ। किसी को अगर बनाना नहीं आता है तो देखना चाहता है सेंटेंस, तो ये रहा कुछ सेंटेंस, इसको भी तुम नोट डाउन कर सकते हो। ओके, थैंक यू। बाकी सेंटेंस तुम अपनी तरफ से बनाओ।